हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं बताने बला हूँ SNB अलहली बैंक में IBM नमबर कैसे निकाले तो दोस्तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो शुरू करने से पहले आप सब को इकी बात बोलना चाहता हूँ अगर आप लोग हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दिजिए और बेल आइकन दबा के ओल पे सेट कर दिजिए ताकि हम जब भी नहीने वीडियो अपलोड करेंगे आप लोग के पास नोटिफिकेशन पहुच सके तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले SNBLL आप उपेन कर लिजे SNBLL आप उपेन होने के बाद दोस्तों ऐसे इंट्रिफिस देखने को मिल जाएगा अब दोस्तों यहाँ पर यूजरनेम और पासपोर्ट डालके लगिन कर लिजे चलिए मैं यूजरनेम और पासपोर्ट फटापट डालके लगिन कर लेता हूँ यूजरनेम और पासपोर्ट डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर लगिन में क्लिक कर दिजे अब दोस्तों आपके मोबाईल में OTP Code आएगा OTP Code यहाँ पर डाल दिजे तो दोस्तों OTP Code आ गया चलिए मैं डाल देता हूँ OTP Code तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हमारा एकाउंट ओपन हो गया है अब दोस्तों अपने एकाउंट का IBM से करने के लिए यहाँ पर 3 लाइन में क्लिक कर दिजे क्लिक करने के बाद दोस्तों ऐसा इंटरफिस देखने को मिल जाएगा अब दोस्तों यहाँ पर से एकाउंट मैनेजमेंट में क्लिक कर दिजे एकाउंट मैनेजमेंट में क्लिक करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा नीचे आएंगे नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं साप साप खिका हुआ है आईबियन लेटर तो दोस्तों इसी में क्लिक कर देचे अपना एकाउंट का आईबियन देखने के लिए तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं SNB अलली एकाउंट का IBM नंबर बहुती आसान तरीका से निकल गया तो दोस्तो मैं बता देना चाहता हूँ, IBM नंबर किस-किस काम में जरूरत परता है तो दोस्तो, IBM नंबर जब हम लोग बाहर से पैसा मंगवाते हैं तभी यह IBM नंबर जरूरत परता है जैसे कि लोकल ट्रांसवर करते समय, इंटरनेशनल पैसा मंगवाने में भी यह IBM नंबर ज़रूरत परता है तो दोस्तो, अगर आप लोग को IBM नंबर निकलने का मालूम नहीं है तो इस तरह से बहुती आसान तरीका से SNBLL बैंक अकाउंट में अपना IBM नंबर निकल सकते हो तो दोस्तो, उम्मीद करता हूँ आप लोग को वीडियो पसंद आया हुआ अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब कर दीजे